हर्याणा में 5 जुलाई से क्लर्क खर्ताल पर बैठे हुए हैं सरकार को करोडों का रुकसान हो रहा है लेकिन क्लर्क की पेग्रेट बढ़ाने की मांग अभी तक पूरी नहीं हुए है करमशारियों का यही कहना है कि जब समान रूप से सभी करमशारी पूरी महलं से काम कर रहे है तो वेतन में विसंगती क्यों? ऐसे करमशारी भी है जो हमसे कहीं ज्यादा तनखा ले रहे हैं और काम उत्रा नहीं है या पब्लिक पे इस वक्त हम पंच्कुला की सेक्टर पांस धरना स्थल पर मौझूद है आपको बता दे आँ जुलाई से लगातार कलरक जो है अपनी मांगों को लेकर धरना स्थल पर बैठे है और दो दोर की बैठक जो है हर्याना के मुक्यमंतरी मौनालाल के ओएजडी जोहर यादव के साथ जो है सी ए डवलू एस आउस के जो दिकारिया पदा दिकारिया उनके द्वारा जो है की गई है लेकिन वो दो बैठके जो है विफल रही और लगातार जो है कलरकर अपनी मांगों को ले कर कलरको की लगातार जारी है कलरक का कहना है हम सरकार से सम्मान वेतन अपना हक जो है मांग रहे हैं सरकार को हमारा हक 35-400 देना ही होगा इस वक्त हम बतादे कि पंच्ड कुला सेक्टर 5 की धरना थे फल पर पेंच आड कलर्ग से जो है यह बूखरताल पर बैठे ये जिसको लेकर लगातार पर्सासन से भी जो है इनको लोगों को हिदायते दी जा रही है कि लगातार जिस तरीके से कलर्क अपनी आड़ाल पर बैठे हैं उसको लेकर आम जंता के काम भी प्रभावित हो रहे हैं लेकिन कलर्कों का कहना है कि हम सरकार के सिर्फ अपने सम्मान वेतन जो 35-400 है उसकी मांग करें सरकार जल्थ से जल्थ हमें 35-400 वेतन सम्मान वेतन जो है हमारा दिया जाए हमें भी कोई शौक नहीं है धर्नस्थल पर ब चुक भशन कर रहे थे उसी के दोरान ही कल से जो है भूह कर दाल पर बैठे हुए